मराठा आरक्षण से obc कोर्ट पर फर्क पड़ेगा या नहीं? डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस ने दिया बड़ा बयान। maharashtra के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने शनिवार को कहा कि मराठा समुदाय के लिए आरक्षण से अन्य पिछड़ा वर्ग obc के मौजूदा कोटा में कोई कमी नहीं होगी। फडणवीस ने यहां संविधान चौराहे पर obc समुदाय के प्रदर्शनकारियों से मुलाकात की और उन्हें यह आश्वासन दिया। उन्होंने कहा कि सरकार किसी भी हालत में obc कोटा को आगे विभाजित या कम नहीं होने देगी। फडणवीस ने क्या कहा? आगे फडणवीस ने उपस्थित लोगों से कहा कि मराठा समुदाय की मुख्य मांग मेरे मुख्यमंत्री रहते हुए उन्हें दिए गए 12 से 13 प्रतिशत आरक्षण के बारे में है। वे उस आरक्षण को वापस चाहते हैं। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाली वर्तमान सरकार ने उच्चतम न्यायालय में दायर की जाने वाली पुनर्विचार याचिका पर काम शुरू कर दिया है। न्यायालय ने 2021 में सरकारी नौकरियों और शैक्षणिक संस्थानों के मराठा समुदाय को दिए गए आरक्षण को रद्द कर दिया था। वहीं आगे फडणवीस ने कहा कि सरकार मराठा समुदाय के लिए आरक्षण बहाल करना चाहती है, जो obc कोटा से अलग है। उन्होंने कहा, ऐसी स्थिति जहां एक समुदाय को दूसरे समुदाय के खिलाफ खड़ा किया जाता है, वह राज्य के सामाजिक ताने बाने के लिए ठीक नहीं है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार इस तरह के टकराव को पैदा नहीं होने देगी। इस महीने की शुरुआत में मराठा कार्यकर्ता मनोज जरांगे की भूख हड़ताल के साथ मराठा आरक्षण का मुद्दा केंद्र में आ गया था। वहीं obc श्रेणी में मराठा समुदाय के संभावित समावेश के खिलाफ छत्रपति संभाजीनगर, नागपुर और चंद्रपुर में obc संगठनों द्वारा विरोध प्रदर्शन किया गया था। सरकार कितने रिक्त पदों को भरेगी? बता दें कि इससे पहले नागपुर हवाई अड्डे पर पत्रकारों से बातचीत में फडणवीस ने कहा कि राज्य सरकार ने obc कोटा को नहीं हाथ लगाने, कम या साझा नहीं करने के बारे में स्पष्ट रुख अपनाया है। उन्होंने कहा, इसलिए हम obc समुदाय से अपना आंदोलन वापस लेने का अनुरोध करते हैं। फडणवीस ने उन खबरों को भी अफवाह करार दिया कि सभी सरकारी नौकरियां संविदा पर आधारित हो जाएंगी। उन्होंने कहा कि रिक्तियों का केवल एक हिस्सा संविदा के आधार पर भरा जाएगा। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सरकार जल्द ही एक लाख पचास हजार रिक्त पदों को भरेगी, जो सरकारी भर्ती के इतिहास में सबसे बड़ा होगा।